हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का हमारे इस नए video में स्वागत है। दोस्तों, आपके फ़ोन में ये जो Flashlight मिलता है, इस Flashlight का आप क्या यूज करते हो? कभी-कभी अंधेरे में फ़ोटो क्लिक करना हो गया तो Flashlight का काम आ गया उस वक्त, ओके। या फिर वीडियो रिकॉर्डिंग करना है अंधेरे में तो उस वक्त भी काम आ जाता है Flashlight का। कभी-कभी टॉर्च का भी काम आ जाता है। इससे ज़्यादा आप Flashlight का आप कुछ भी यूज नहीं करते होगे, मैं गारंटी के साथ कह रहा हूँ। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस छोटे से Flashlight जो आपके फ़ोन में है उसका दो ऐसा खुफिया राज है ना, अभी तक किसी को, जी हाँ किसी को भी नहीं पता है, और जो कि मैं आपको इस video में बताऊंगा। और सच में इन दोनों ट्रिक के बारे में जानने के बाद आप पूरी तरह से शॉक्ड होगे और सपने में भी ऐसा ट्रिक आपने सोचा नहीं होगा कि इस छोटे से Flashlight से इतना कुछ भी हो सकता है। तो चलिए मैं आपको बताता हूं, बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। मेरा नाम है सत्यम और आप देख रहे हैं technical expert Baba YouTube channel. दोस्तों video पसंद आए तो प्लीज video को एक लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को दबाकर ऑल पे सेट कर लीजिएगा। और हाँ, कमेंट सेक्शन में आकर अपना ओपिनियन या फिर अपना नाम भी आप लिख सकते हो, ताकि मुझे पता चल सके कि आपने हमारी वीडियोस को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब किया है। तो यहाँ पर दोस्तों Flashlight का जो पहला खुफिया सेटिंग है वो मैं आपको बता देता हूं। और दोस्तों मैं बहुत ही एक्साइटेड हूं आपको बताने के लिए, क्योंकि बिल्कुल नया ये सेटिंग है और सभी के काम आ सकता है ये चीज। जी हाँ, अब जैसे कि आप थोड़ा सा ध्यान दीजिए, ये मेरे फ़ोन में Flashlight टॉर्च का एक ऑप्शन है जो कि सभी के फ़ोन में होता है, आपके भी फ़ोन में होगा। तो यहाँ से आप क्या करते हो, टॉर्च जलाते हो और यहाँ पर आप टॉर्च का लाइट देख लो कितना ज़्यादा या फिर कितना कम जो भी है, यहाँ पर आप लाइट देखो कितना है कम है। इस लाइट से हम अच्छी तरह से कोई चीज़ देख भी नहीं सकते हैं। अगर मुझे इस लाइट को ज़्यादा करना है तो कैसे होगा? अब आप में से कई लोग कहेंगे कि ये कैसे हो सकता है, ये तो हमारे फ़ोन में पहले से सेट होकर आता है कि कितना मेरा Flashlight का कैपेसिटी है, कितना ये जल सकता है, कितना लाइट कर सकता है। लेकिन दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इस Flashlight को आप कम ज़्यादा कर सकते हो। जी हाँ, कम ज़्यादा कर सकते हो। वो कैसे होगा मैं आपको बता दूं। जैसे कि यहाँ पर ये जो Flashlight है इसे मैं जला दूंगा, ओके, Flashlight मैंने ऑन कर दिया। अब Flashlight के आइकन के नीचे जस्ट यहाँ पर एक टॉर्च का आपको लिखा हुआ मिल जाएगा, टी ओ आर सी एच लिखा हुआ मिल जाएगा। तो उस वर्ड पर आपको क्लिक करना, टॉर्च जो लिखा हुआ है उस पर आपको क्लिक करना है, लिखे हुए पर। और उसके बाद यहाँ पर आपको लेवल मिल जाता है वन से फाइव तक। जी हाँ, वन से फाइव तक आपको लेवल मिलता है। और ये आप देख लो मेरा टॉर्च ऑन है अभी भी, यहाँ पर आप देखो, यहाँ पर ध्यान दो। और उसके बाद अगर मुझे इस लाइट को बढ़ाना है तो यहाँ पर देखिए लेवल टू में मैं कर रहा हूँ तो कुछ इतना हुआ, लेवल थ्री में मैंने किया तो कुछ इतना हुआ। यहाँ पर आप टॉर्च पर ध्यान दो, थोड़ा सा यहाँ पर भी ध्यान दो, बाद में देख लेना कैसे होता है। यहाँ पर देखो, यहाँ पर अभी फोर में मैंने फोर लेवल कर दिया, यहाँ पर कुछ लाइट बढ़ा, यहाँ पर देख लो फुल मैंने किया, सबसे कम यहाँ पर हो गया, सबसे वन लेवल मैंने कर दिया, फुल करना है फाइव। यहाँ पर देखो कितना ज़्यादा लाइट यहाँ पर बढ़ जा रहा है।
तो कुछ इस तरह से आप कम ज़्यादा कर सकते हो। मैं यहाँ पर फोर्थ लेवल पर रखता हूँ, यहाँ पर फोर लेवल या फिर फाइव जो भी आप करना चाहो कर सकते हो। मैं यहाँ पर फोर लेवल पर कर और यहाँ पर डन पर क्लिक कर देता हूँ और ये मेरा फ्लैश लाइट जो वो तेज हो चुका है और मैं आसानी से अब अंधेरे में कुछ भी मतलब देख सकता हूँ और ये अच्छी तरह से अब टॉर्च का काम भी करेगा। जी हाँ, ये टॉर्च का अब अच्छी तरह से काम करेगा। तो इस तरह से आप अपने टॉर्च को कम ज़्यादा भी कर सकते हो। क्या आपको इस सेटिंग के बारे में पता था? मुझे आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। ओके, अब चलिए जो सेकेंड सेटिंग है वो बहुत ही कमाल का सेटिंग है और बहुत ही फाड़ू सेटिंग है। जी हाँ, यहाँ पर आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने फ़ोन के सेटिंग को ओपन कर लेना है। फ़ोन वाले सेटिंग्स के अंदर आ जाना है। सेटिंग्स के अंदर आने के बाद यहाँ पर आपको सबसे नीचे आना है। सबसे नीचे आएंगे और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा एसेसिबिलिटी। यहाँ पर एसेसिबिलिटी यहाँ पर आप देख रहे हो, यहाँ पर एसेसिबिलिटी के अंदर आ जाना है। एसेसिबिलिटी के अंदर जैसे ही आओगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा एडवांस सेटिंग्स। जी हाँ, यहाँ पर नाम से ही आपको पता चल गया होगा कि ये कितना एडवांस लेवल का सेटिंग है। तो यहाँ पर एडवांस सेटिंग्स पर आपको क्लिक कर देना है। एडवांस सेटिंग्स पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा फ्लैश नोटिफिकेशन। यहाँ पर आप देख लो फ्लैश नोटिफिकेशन। सिंपल आपको फ्लैश नोटिफिकेशन पर क्लिक करना है। फ्लैश नोटिफिकेशन पर जैसे ही आप क्लिक करोगे यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेगा, कैमरा फ्लैश और यहाँ पर स्क्रीन फ्लैश। ओके, तो यहाँ पर आपको क्या करना है, कैमरा फ्लैश ऑन कर लेना है। जैसे ही आप यहाँ पर ऑन करोगे, यहाँ पर प्रीव्यू मैं करके आपको दिखा देता हूँ, इस तरह से आपका लाइट जो वो टॉर्च ब्लिंक करेगा। ये कब काम आएगा, जैसे कि आप, आप आपके रूम में अंधेरा है, आपका फ़ोन कहाँ पर रखा हुआ है आपको पता नहीं है और आपके फ़ोन पर कोई भी कॉल आएगा या फिर कोई भी नोटिफिकेशन आएगा तो ये जो फ्लैश लाइट है वो ब्लिंक करने लगेगा। ऐसे में आपको पता चल गया कि आपका फ़ोन कहाँ पर है। तो ये बहुत ही कमाल का सेटिंग है। ये काफ़ी लोग ऑन भी नहीं रखना चाहते, सोचते हैं कि मेरा टॉर्च जो है वो फ्यूज हो जाएगा, ये वो, ऐसा कुछ नहीं होता है। आप इसे ऑन करके रख सकते हो बिल्कुल बेफिक्र होकर। टॉर्च ये जो है वो आ, मतलब आ, फ्यूज वगैरह नहीं होता है, तो आप इसे बेफिक्र होकर आप इसे ऑन कर सकते हो। ओके, यहाँ पर मैं आपको फिर से दिखाता हूँ, कैमरा फ्लैश ऑन करना है, प्रीव्यू करके मैं आपको दिखाता हूँ। कुछ इस तरह से ये ब्लिंक करेगा और बहुत ही खूबसूरत भी लगता है, काफ़ी यूनिक लगता है। तो यही दो सेटिंग था जो कि आपको कर लेना चाहिए और बहुत ही बेस्ट सेटिंग है। उम्मीद करता हूँ दोनों सेटिंग आपको काफ़ी अच्छा लगा हो। सो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन दबाकर ऑल पे सेट कर लीजिएगा। मिलते हैं ऐसी कोई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद एंड टेक केयर।